अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज आपके लिए बहुत मज़ेदार chicken malai boti sandwich ki recipe लाई हूँ, जो बहुत आसान और बहुत मज़ेदार है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है, हाफ इंच में कटा हुआ है, और आप इसके अंदर चिकन थाई या ब्रेस्ट कोई भी ले सकते हैं। साथ ही इसके अंदर मैंने ली है 100 ग्राम हरी वाली शिमला मिर्च, इसे भी हाफ इंच में ही काट लिया है, और प्याज भी इसी तरह मोटी मोटी चॉप कर ली है, दोनों 100-100 ग्राम है। मसालों में जाएगा 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून दखनी मिर्च पाउडर। आप दोनों में से कोई एक भी ले सकते हैं, 1 टीस्पून। कुटी लाल मिर्च 1/4 टीस्पून, chicken powder half teaspoon और नमक 1/4 टीस्पून। चूँकि इसमें हम चीज़ और मेयोनीज़ वगैरह सब डाल रहे हैं तो हम आखिर में इसका नमक जो है वो चख लेंगे। साथ ही इसके अंदर चला जाएगा 1 टेबल स्पून MAYONNAISE, 1 टेबल स्पून दही और 2 टेबल स्पून कुकिंग CREAM. आधा टेबल स्पून नींबू का रस जाएगा, आधा table spoon garlic powder, garlic paste, 1 table spoon oil. चूँकि हम MAYONNAISE और CREAM दोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं इसलिए हम सिर्फ 1 टेबल स्पून ऑयल इस्तेमाल करेंगे। साथ ही मैंने इसके अंदर ले लिया है सलाद पत्ता, 1 कप मैंने चीज़ ले ली है, आप कोई भी मोज़रेला या चेडर ले सकते हैं। और 10 स्लाइसेस मैंने इसमें प्लेन ब्रेड के लिए हैं। आप चाहें तो इसके अंदर कोई भी sandwich ब्रेड जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपकी लोकल बेकरी में आराम से मिल जाती हो। अब मैरिनेट करने के लिए चिकन को एक बोल में हम तमाम INGREDIENTS को मिक्स कर लेंगे। तो इसमें चली गई MAYONNAISE, CREAM और दही, साथ ही चला जाएगा लहसुन का पेस्ट और तमाम मसाले भी इसमें चले जाएंगे। और तमाम चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। और मिक्स करने के बाद इसमें चिकन शामिल कर देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। और अब इसे कवर लगा के 15 से 20 मिनट के लिए हम मैरिनेट होने रख देंगे। इसके बाद हम एक फ्राइंग पैन के अंदर 1 टेबल स्पून ऑयल ले लेंगे और इसमें तमाम मैरिनेट किया हुआ चिकन शामिल कर देंगे। और मीडियम फ्लेम के ऊपर अब हम चिकन को पकाएंगे। ढक्कन लगा देते हैं और इसे थोड़ी देर पका लेते हैं। तो देखिए तकरीबन ये 10 से 12 मिनट में हाफ डन से ज़्यादा हो गई है, लेकिन इसमें पानी अच्छा खासा अभी मौजूद है। तो इसी टाइम के ऊपर जो शिमला मिर्च और प्याज है वो हम शामिल कर देंगे और आंच को मीडियम हाई की तरफ करके अब हम इन तमाम चीज़ों को पका लेंगे कम्प्लीटली और ड्राई कर लेंगे। तो कवर लगा देते हैं 5 मिनट के लिए।
अब देखिए इसका तमाम लिक्विड जो है वो ड्राई हो गया है, तो इसे मैं फ्राइंग पैन के किनारों की तरफ कर रही हूँ। एक जैसा हम इनको किनारों पे कर लेंगे और बीच में कटोरी के लिए जगह बना लेंगे। बीच में हम स्टील की कटोरी रखेंगे और उसके ऊपर दहकता हुआ कोयला रखेंगे और उसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसको धुआं लगा लेंगे। तो दो से ढाई मिनट के लिए हम इसे धुआं लगा लेंगे और चूल्हा इस वक्त बंद है। दो से ढाई मिनट में हम इसे खोलेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर चीज़ डाल देंगे ग्रेट की हुई। आप पहले चीज़ डाल के फिर एक दफ़ा ही धुआं लगा सकते हैं। तो चिकन चूँकि मेरी अभी भी गर्म है तो इसको हम वापस से कवर लगा देंगे तो थोड़ी सी देर में ये मेल्ट हो जाएगी। अब इसके बाद जो हमने ब्रेड स्लाइसेस लिए थे बग़ैर ऑयल लगाए उन्हें सेक लेंगे मीडियम आंच पे। तो आप हल्का या तेज़ जैसा चाहें सेक सकते हैं। इन्हें निकालेंगे और प्लेट के ऊपर रख लेंगे। और इसी तरीके से जितने आपने sandwich बनाने हैं उतनी स्लाइस जो है वो आप सेक लें। इसके बाद मैंने आधा कप MAYONNAISE ले लिया है। इसमें हम घर में बनी कोई भी चटनी शामिल कर देंगे, एक टेबलस्पून। और अगर आपकी चटनी में खटास नहीं है तो एक टेबलस्पून इसके अंदर नींबू का रस भी शामिल कर दीजिएगा। मेरी वाली चटनी जो है पहले से ही खट्टी है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसके अंदर एक टेबलस्पून हम क्रीम का भी शामिल कर देंगे। आप इसके अंदर एक से दो टेबलस्पून दूध भी शामिल कर सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल मुनासिब करने के लिए। तो ये हमारी malai boti की MAYONNAISE भी तैयार हो गई है। अब सबसे पहले हम डबल रोटी के ऊपर जो MAYONNAISE हमने तैयार की थी चटनी वाली वो लगा देंगे और दूसरे स्लाइस के ऊपर हम हॉट सॉस लगा लें, केचप लगा लें या चिली गार्लिक सॉस, जो आपको पसंद हो आप वो लगा सकते हैं इसके अंदर। तो मैंने यहाँ चिली गार्लिक सॉस लगाया है, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप केचप लगाएं। इसके बाद हम इसके ऊपर सलाद पत्ता रख देंगे। आप साथ में टमाटर, खीरा किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब साथ ही हम इसमें चिकन रखेंगे। तो जेनरसली हमने चिकन रखा है इसके ऊपर। इसे अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देंगे और अब इसके ऊपर हम दूसरा स्लाइस रखेंगे और sandwich को रेडी कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें चार टूथपिक लगाएंगे ताकि ये अपनी जगह से फिसले नहीं। कटिंग करते वक्त अक्सर फिसल जाता है तो इसलिए इसमें स्लाइस के ऊपर टूथपिक लगा लेना चाहिए। अब दो तरफ हाथ रख के बहुत ध्यान से हम इसको कट करेंगे और sandwich कट करने के लिए हमेशा सरेटेड नाइफ का इस्तेमाल करना चाहिए।
तो देखिए sandwich बनके तैयार हो गए। इसी तरह तमाम के तमाम sandwich हम रेडी कर लेंगे। तो हमारे बहुत मज़ेदार malai boti sandwich तैयार हैं। इन्हें रमज़ान में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।